नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Shiv Shankar Pandit, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे बच्चों में होने वाले एक बहुत ही कॉमन समस्या के बारे में, जिसका नाम है bed wetting, यानी सोते समय अनजाने में बिस्तर पर पेशाब करना। वैसे ऐसी समस्या प्राय सभी छोटे बच्चों में देखने को मिलती है और समय के अनुसार ये धीरे धीरे ठीक भी हो जाती है, परंतु कभी कभार यह शिकायत बड़े बच्चों या बड़ों में भी देखने को मिलती है, जो आगे चलकर उनके शर्मिंदगी का कारण बनती है और इससे वो परेशान रहते हैं। आज मैं बताऊंगा कुछ ऐसे टॉप इंपॉर्टेंट Homeopathic medicine के बारे में जिसके सेवन से आप में या आपके बच्चों में होने वाले bed wetting की समस्या से आप हमेशा के लिए छुटकारा पा लेंगे। दोस्तों, अगर आपके फैमिली में किसी को भी bed wetting की समस्या है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। Bed wetting की सबसे पहली और अच्छी औषधि है कॉस्टिकम। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके बच्चों में bed wetting की समस्या ठंडी के मौसम में बढ़ जाए, यानी ठंडी के मौसम में बिस्तर पर पेशाब ज़्यादा करता हो तथा गर्मी के मौसम में कम करे या कभी कभार बिस्तर गिला करे तो ऐसे सिम्टम में कॉस्टिकम बेहतर है। इसके थर्टी परसेंट दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही बच्चों में इस तरह के bed wetting की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी तथा इसका लगातार कुछ दिनों तक सेवन करने से ही बच्चा आपका बिस्तर पेशाब करना बंद कर देगा। दोस्तों, एक और स्थिति आती है जब आपका बच्चा बिस्तर पर पड़ते ही पेशाब कर दे, यानी सोने के एक दो घंटे बाद ही बिस्तर गिला कर दे, तो ऐसे बच्चों के लिए Homeopathic medicine सल्फर तथा सीपिया सर्वोत्तम है। इसके सेवन से बच्चों में इस तरह के bed wetting की आदत छूट जाएगी और आपका बच्चा बिस्तर पर पेशाब करना बंद कर देगा। सल्फर 200 दिन में एक बार दो बूंद सेवन करें तथा सीपिया 30 दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करें। इसकी अगली मेडिसिन है क्रियोजोटम। इसे आप उस स्थिति में दें जब आपका बच्चा ये बोले कि मैं सोते समय नींद में सपने में पेशाब करता हूँ, तो ऐसे bed wetting के सिम्टम मिलने पर क्रियोजोटम वहाँ बेहतर औषधि साबित होता है। इसमें बच्चे को बिस्तर पर से जगाना मुश्किल हो जाता है। आप उसे कितना हो जगाएंगे वह जाएगा नहीं और सपने में कई बार बिस्तर गिला करेगा, तो ऐसे सिम्टम में इसके थर्टी परसेंट दिन में तीन बार दो दो बूंद कुछ दिनों तक देने से ही आपके बच्चों में इस तरह के बिस्तर गिला करने की आदत छूट जाएगी। Bed wetting की अगली औषधि है सीना। इसे आप उस स्थिति में दें जब आपका बच्चा सोते समय दांत किटकिटाता हो तथा उसके पेट में कीड़े हों, वर्म्स हों एवं उसमें bed wetting की शिकायत हो। रात को सोते समय बिस्तर गिला करता हो तो ऐसे स्थिति में इसकी 200 पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही बच्चों में इस तरह के सारे सिम्टम बिल्कुल ही गायब हो जाएंगे तथा इसके पेट के कीड़ों के साथ bed wetting की समस्या भी खत्म हो जाएगी।
दोस्तों, bed wetting की सबसे बेहतर और नंबर वन मेडिसिन है इक्विसेटम। यह इसकी सुप्रसिद्ध औषधि है। सिम्टम चाहे कोई भी हो या किसी भी उम्र के बच्चों में ऐसे अनजाने में बिस्तर पर पेशाब करने की आदत हो, वहाँ इक्विसेटम रामबाण औषधि मानी जाती है। केवल इसी एक औषधि से प्राय सभी उम्र के बच्चों में bed wetting की समस्या 90% गायब हो जाती है। इसके 30% से दिन में 3 बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके बच्चों में bed wetting की बिस्तर पेशाब करने की आदत छूट जाएगी। दोस्तों, सिम्टम के अनुसार ही दवाओं का चुनाव करें। जिस दवा से आपके bed wetting के सिम्टम मैच कर रहा है, केवल उसी दवा का ही सेवन अपने बच्चों को लगातार कुछ दिनों तक कराएं, जिससे आपके बच्चों में पुराने से पुराने बिस्तर गीला करने की आदत 100% छूट जाए। दोस्तों, अगर आप बहुत दिनों से किसी पुरानी बीमारी से परेशान हैं तथा वो ठीक नहीं हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में उस बीमारी के बारे में बताएं। अगले वीडियो में उस बीमारी की होम्योपैथिक औषधि बताई जाएगी। धन्यवाद।